अदिष्ट और दिष्ट परिमाण। हमने भौतिक राशियों के बारे में बात की। अनेक राशियों में मूल्य और दिशा दोनों होते हैं। इन राशियों का वर्णन करने के लिए हमें विशेष प्रकार की गणितीय भाषा का प्रयोग करना पड़ता है, जिसे वेक्टर की भाषा कहा जाता है। जब हमसे कोई रास्ता पूछता है तब हम उसे सामान्यतः इस प्रकार से बताते हैं, 100 मीटर सीधा जाएं, फिर 50 मीटर बाएं जाएं। आपको जहां जाना है वो आपके दाहिनी ओर होगा। ऐसा करते समय आप वेक्टर की भाषा अर्थात दिष्ट परिमाण की भाषा का उपयोग करते हैं। किसी भी प्रकार का पथ प्रदर्शन वेक्टर भाषा पर ही निर्भर होता है। सीधी रेखा पर खिलौने की इस कार की हलचल गति सिर्फ दो ही दिशाओं में हो सकती है। जब इस कार की गति आपके दाहिने होती है तब इसे धनात्मक कह सकते हैं, और जब इसी कार की गति आपके बाईं ओर होती है तब इसे हम ऋणात्मक कह सकते हैं। आकाश में उड़ने वाले विमान के लिए धनात्मक और ऋणात्मक इतना ही कहना पर्याप्त नहीं होगा। इसके लिए हमें दिष्ट परिमाण का उपयोग करना पड़ता है। वेक्टर शब्द का अर्थ वाहक होता है। डॉक्टरी भाषा में अगर कहा जाए, मच्छर मलेरिया का वेक्टर है। भौतिकी शास्त्र में वेक्टर अर्थात दिष्ट परिमाण वस्तु को कहाँ ले जा रहा है इसे नापता है। मान लीजिए किसी वस्तु को 3 मीटर पूर्व की ओर और 4 मीटर उत्तर की ओर ले जाया गया तो उसका विस्थापन वेक्टर इस प्रकार दिखाया जाएगा। वेक्टर बाणों का चित्र हो सकता है जो वस्तु को कहां से कहां ले जाया गया हो ये दर्शाता है। वेक्टर अर्थात दिष्ट परिमाण हम उसे कह सकते हैं जिसका कोई परिमाण और मूल्य तो होता ही है, साथ ही साथ उसकी दिशा भी होती है। कुछ दिष्ट भौतिक राशियां हैं विस्थापन, वेग और त्वरण। सारी भौतिक राशियां दिशा से संबंधित नहीं होती हैं, जैसे तापमान, दबाव, ऊर्जा, वस्तुमान और समय किसी भी विशिष्ट दिशा की ओर निर्देश नहीं करते हैं। इन राशियों को आदिष्ट राशियां कहा जाता है। बीजगणित के सामान्य नियम इन राशियों पर लागू होते हैं। एक निश्चित मूल्य एक चिन्ह के साथ जब होता है उसे हम आदिष्ट राशि कहते हैं। उदाहरण के लिए माइनस दस डिग्री सेल्सियस तापमान। जब एक किलो गेहूं में दो किलो गेहूं मिलाए जाते हैं हमें तीन किलो गेहूं प्राप्त होते हैं। विस्थापन या स्थान में परिवर्तन ये अत्यंत सरल दिष्ट भौतिक राशि है। वो दिष्ट परिमाण जो विस्थापन को दर्शाता है उसे विस्थापन वेक्टर या विस्थापन दिष्ट कहा जाता है। खिलौने की एक कार सी बिंदु से डी बिंदु की ओर जाते समय अपने स्थान में परिवर्तन करती है और हम कहते हैं कि कार सी से डी बिंदु की ओर विस्थापित हुई है, जिसे हम सी से डी की ओर निर्देश करने वाले एक बाण के माध्यम से दिखाते हैं। ये बाण दिष्ट परिमाण को लिखित स्वरूप में रेखांकित करता है। विस्थापन दिष्ट वास्तव में हमें उस मार्ग के बारे में कुछ नहीं बताता है जिसका उपयोग हुआ है।
इस उदाहरण में ये तीनों मार्ग हैं जिन पर ए और बी संपर्क बिंदु हैं, जो विस्थापन दिष्ट के अनुरूप हैं। विस्थापन दिष्ट वास्तव में गति के प्रभाव को दर्शाता है, स्वयं गति को नहीं। यदि आपको ऐसी नदी पार करनी है जिसका बहाव काफी तेज है, तब आप सीधे जाने के बजाय एक कोण बनाते हुए जाएँगे। कौन सा कोण? इस बात को दिष्ट परिमाणों द्वारा आसानी से समझाया जा सकता है। यहाँ पर एक नीला दिष्ट परिमाण नदी के बहाव को दर्शाता है, लाल बाण आपकी तैरने की दिशा और गति को दर्शाता है और काला बाण आपने वास्तव में किस प्रकार का सफर किया इस बात को दर्शाता है। सारांश, अदिष्ट और दिष्ट परिमाण ये भौतिक शास्त्र की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण संकल्पनाएँ हैं। अगली कक्षा में आपका इस प्रकार की अन्य राशियों के साथ परिचय होने वाला है।